हम सभी लोग अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए डेली प्राणायाम करते हैं, व्यायाम करते हैं और सीजनल फल और सब्जियां खाते हैं। उसमें से एक है पपीता। ये है देखिए पपीते का पेड़। पपीते के पत्ते इस तरह से दिखते हैं। ये काफ़ी बड़े-बड़े भी होते हैं और किनारे-किनारे से कटे हुए होते हैं। पपीता को कच्चा भी खाते हैं सब्जियां बनाकर और पकाकर भी खाया जाता है। पपीते के पत्तियों का रस हमें कई सारी बीमारियों में फ़ायदा पहुंचाता है और इसके सेवन से हमें बहुत सारी बीमारियों में तुरंत आराम मिलता है। जब भी मौसम बदलता है तो हमें कई तरह के बुखार होते हैं, जिसमें से डेंगू और चिकनगुनिया प्रमुख है। कोलेस्ट्रॉल अगर बढ़ा हो, शुगर लेवल अगर बैलेंस में रखना हो तो अगर इसके पत्तों का जूस कुछ दिन तक सेवन करें तो हमारा सब कुछ शरीर में बैलेंस हो जाता है और प्लेटलेट्स जो डाउन हो जाते हैं ये बहुत ही तेज़ी से तीन चार दिनों में ही बढ़ाकर बैलेंस कर देता है। ये कई सारी बीमारियों में काफ़ी इफेक्टिव होता है। तो इसके पत्तों का यूज हम कैसे करते हैं और इसकी मात्रा हमें कितनी लेनी चाहिए, इसकी क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए और इस होम रेमेडी को घर में हम कैसे बनाएंगे, तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको हमारे वीडियो कैसे लगते हैं। आइए देखते हैं पपीते के पत्ते का रस घर में कैसे निकालते हैं। यहाँ पर मैंने ताज़े पपीते के पत्ते लिए हैं और इसे नमक वाले पानी से अच्छी तरह से दो तीन बार धुल लिया है। अब पत्ते को रफली काट लेंगे और इसके जो पीछे का भाग होता है, मोटा डंठल होता है, उसको हटा देंगे। इस तरह से काट लें। जब भी घर में किसी को डेंगू या चिकनगुनिया हो जाए तो पपीते के पत्ते का ये जूस सुबह नाश्ते के बाद एक कप और रात में खाने के बाद एक कप दें। ये हमारे शरीर के प्लेटलेट्स को बहुत ही जल्दी इंक्रीज कर देता है। तीन से चार दिन तक ही इसका आप सेवन करें, इससे ही आपको काफ़ी फ़ायदा मिल जाएगा और इससे ज़्यादा की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपका शुगर लेवल कंट्रोल में नहीं रहता है तो आप इसके पत्तों को एक गिलास पानी में सुबह खाली पेट उबाल कर पी लें चाय की तरह, तो इससे आपका शुगर लेवल कंट्रोल में रहेगा और आपको जो थकान रहती है, सुस्ती रहती है, इन सब में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। अब आइए इन पत्तों को पीस लेते हैं मिक्सी में। अब इसमें आधा ग्लास पानी भी डाल देंगे साथ में, ताकि पत्ते अच्छी तरह से बारीक पीस जाएं। पत्तों को बारीक अच्छी तरह से पीस लिया। अब आइए इसे छन्नी से एक बॉल में छान लेते हैं।
इसे छन्नी में पलट देंगे और चम्मच की सहायता से इसे प्रेस करके इसके सारे रस को निकाल लेते हैं इस तरह से। अब इसके ऊपर दो चम्मच पानी और डाल देते हैं ताकि जो भी थोड़ा बहुत रस इन पत्तों के पेस्ट में बचा हुआ है वो आसानी से छन्नी से नीचे छनकर निकल जाए। इस तरह से दबा दबा कर सारे रस निकाल लेंगे। जूस का टेस्ट थोड़ा पीने में कड़वा होता है तो आप इसमें एक चम्मच हनी मिलाकर पी सकते हैं। अगर आप डायबिटीज़ के मरीज़ हैं तो आप ऐसे ही इसको पिएं। इसको पीने से पेट और लीवर से संबंधित जितनी भी बीमारियां होती हैं काफ़ी आराम उससे पहुंचता है। पेट में अगर गैस बनता हो, कब्ज रहता हो तो उसमें भी इससे काफ़ी आराम पहुंचता है। ये देखिए homemadepapayajuice बनकर बिल्कुल तैयार है। ये बिल्कुल साफ़ सुथरा घर का बना हुआ, बिल्कुल सुरक्षित, केमिकल फ्री बना है। आप इसे फ्रिज में रखकर एक से दो दिन यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं कुछ नए वीडियो और जानकारी को लेकर। जय हिंद।